दोस्तों, भारत की स्थिति अभी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भारत की जो अभी लेवल बना हुआ है वो वाकई में जबरदस्त है। रिसेंटली आपको कुछ डेवलपमेंट्स पता होंगे, जैसे यूक्रेन और रशिया के बीच में अगर पीस ट्रीटी साइन होती है तो उसमें इंडिया का बहुत अहम रोल हो सकता है और हो सकता है कि इंडिया ही वो कंट्री बन जाए जो कि दोनों के बीच में युद्ध को रुकवा दे और उसके बाद में इंडिया की इंपॉर्टेंस जबरदस्त बनने वाली है। रिसेंटली हमारे दो बहुत बड़े अधिकारी हैं, एक तो है एस Jaishankar साहब जो कि हमारे विदेश मंत्री हैं, वो पहुंचे हैं जेनेवा के अंदर स्विट्जरलैंड में। वहां पर एक कॉन्फ्रेंस है, उस कॉन्फ्रेंस के अंदर हमारे विदेश मंत्री ने कह दिया है कि 75% तक जितने भी हमारे disengagement थे, प्रॉब्लम्स थी, उनको हमने सॉर्ट आउट कर लिया है China के साथ में। केवल और केवल एक प्रॉब्लम बाकी रह चुकी है और वो है कि बॉर्डर के ऊपर, एलएसी के ऊपर जितने भी सैनिक तैनात हैं उनको वहां से डी एस्केलेट करना है। बाकी सारी प्रॉब्लम्स हमने देख ली है। दूसरी तरफ हमारे दूसरे अधिकारी हैं अजीत डोभाल साहब जो कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं, वो पहुंचे हैं मॉस्को के अंदर, रशिया के अंदर। वहां पर क्यों गए हैं? क्योंकि वहां पर दूसरे देशों के ब्रिक्स जो कंट्रीज हैं उन सभी देशों के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है वो भी वहां पर आए हैं। तो वहां पर जाकर उन्होंने ये कह दिया है कि भाई ठीक है, हम लोग हर सुरक्षा जो है उसको तैनात करने को तैयार हैं एलएसी के ऊपर और हमारे वहां पे सैनिक जो हैं वो भी वहां से हट जाएंगे, लेकिन China भी इसके लिए प्रॉपर तैयार रहे। तो क्या ये 75% जो है वो एग्जैक्ट यहां पर जो है एक लिमिट है, या फिर ये 25% जो बाकी बचा हुआ है एंगेजमेंट का, disengagement का China के साथ में, वो आखिरकार है कहां पर, उसके बारे में हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो जेनेवा के अंदर हमारे विदेश मंत्री पहुंचे हैं, वहां पर एक टॉक हो रही है, बातचीत हो रही है, उसके अंदर ये सब बातें जो है वो उनके द्वारा कही गई है। दो दिवसीय वो दौरा है। उसके बाद में यहां पर जो विदेश मंत्री हैं China के, उनके साथ में पहले भी बातचीत हुई थी कि कैसे हम लोग China और इंडिया के बीच में जो पीस है उसको हम लोग कर सकते हैं, पीस जो है उसको सेटल कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले 100 डेज का हार्ड चैलेंज, दोस्तों बहुत आप लोगों ने पसंद किया है इस चीज को। 100 डेज तक आप लोग अपने गोल को अचीव कर सकते हैं, चाहे फिर आप आ, कोई भी, मान लीजिए कि आप किसी स्किल को डेवलप करना चाहते हैं, पोर्नोग्राफी से आप छुटकारा पाना चाहते हैं जिसके लिए स्पेशल कोर्स ये बनाया गया है। हो सकता है कि पोर्नोग्राफी के साथ साथ में आप अपना वेट लूज करना चाहते हैं, कोई जबरदस्त स्किल सीखना चाहते हैं, बिजनेस सेटअप करना चाहते हैं, तो ये चैलेंज हमारे साथ में आप लोग भी लीजिए। चैलेंज कूपन कोड आप लोग को यूज करना है और उसके साथ में ही आप लोग को डिस्काउंटेड प्राइस में कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। 100 डेज तक 100 टेक्निक्स आप लोग को बताएंगे। डेली 9 पीएम पर हमारी लाइव क्लास होती है, आप लोग उसको जरूर ज्वाइन कीजिए। इसके साथ में अगर आप लोग चाहते हैं कि नहीं सर 100 डेज से काम नहीं चलने वाला है, 175 डेज का हम लोग चैलेंज लेंगे, तो कॉम्बो कोर्स के साथ में भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी स्टूडेंट वन डे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए history, polity, geography, economy, science का एक बैच चल रहा है। डेली 4 पीएम पर आपकी लाइव क्लास होती है, आप इसको ज्वाइन कर लीजिए। पॉलिटी के अंदर अभी हम लोग पंचायती राज को पढ़ रहे हैं, पॉलिटी के बाद में फिर शुरुआत करेंगे हम लोग ज्योग्राफी की।
ठीक है, चलिए हुआ क्या है पहले वो देखते हैं। Highlighting the progress on border talks with China, External Affairs Minister S Jaishankar said that 75% of de-engagement problems with Beijing are sorted. मतलब 75% जो प्रॉब्लम है वो हम लोग सॉल्ट आउट कर चुके हैं, लेकिन बात तो ये है कि आखिरकार वो प्रॉब्लम आई कहां से। However the two nations still have some things to do, मतलब फिर भी कुछ ना कुछ जो है वो बाकी है, और वो बाकी क्या है? वो बाकी है ये गलवान वैली का इंसिडेंट आप लोग को पता होगा कि 15 जून 2020 को हुआ था। उसमें भारत के और China के बहुत सारे सैनिक जो है वो शहीद हुए थे। भारत ने हमेशा इसे एक्सेप्ट किया है कि हाँ हमारे इतने सैनिक जो है वो शहीद हुए, लेकिन China ने कभी एक्सेप्ट ही नहीं किया। रिसेंटली आप लोगों को पता होगा कि पाकिस्तान के जो आ, सेना के अध्यक्ष हैं उन्होंने स्वीकार कर लिया था कि कारगिल वॉर के अंदर हमारे सैनिक जो है वो मारे गए थे। इससे पहले पाकिस्तान ने कभी भी स्वीकार नहीं किया था। मतलब वो एक ऐसा देश है जो कि अपने सैनिकों को रिकॉग्नाइज नहीं करता है, जब वो शहीद हो जाते हैं तो भी उनको रिकॉग्नाइज नहीं करता है। तो कारगिल के वॉर के अंदर जिस समय पाकिस्तान के सैनिक शहीद हुए तो उनको श्रद्धांजलि, मतलब उनको जो पाकिस्तान का झंडा जो है वो भी भारतीयों ने जो है उस, उनको उस समय जो है श्रद्धांजलि देकर अर्पित किया था। तो भारत हमेशा से स्वीकार करता हुआ आया है। गलवान वैली के अंदर जब ये इंसिडेंट हुआ था तो लाठी डंडों से एक दूसरे से भिड़े थे, क्योंकि वहां पर हथियार जो है उसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, इसलिए वहां पर ये झड़प हुई थी। गलवान वैली पर आप लोग देख सकते हैं कि यह है एलएसी, और एलएसी के अंदर China ने अपना सेटलमेंट जो है वो बनाना शुरू कर दिया था। आप लोग यहां पर देखेंगे ये China का इलाका है, ये भारत का इलाका है, यहां पर कुछ सेटलमेंट आप लोग को दिखाई दे रहे हैं। बेसिकली ये एक ऐसा आइसोलेटेड एरिया है जहां पर ना तो China और ना ही भारत जाता है, केवल निगरानी वहां पर करते हैं। लेकिन China ने वहां पर सेटलमेंट बनाना शुरू किया और फिर वहीं पर झड़प जो है वो होना शुरू हो चुकी थी गलवान वैली का 2020 का। उसके बाद में 2020 का जैसे इंसिडेंट होता है तो China और इंडिया के बीच में कई टेंशन जो है वो क्रिएट हो जाती है, जिसको आज तक हम लोग सेटलमेंट कर रहे हैं। तो हमारे जो विदेश मंत्री उनका ये कहना है कि एलएसी के ऊपर ये जो कुछ भी हुआ था केवल वही बाकी है और बाकी हम लोग ट्रेड के अंदर, इकोनॉमिक अफेयर्स के अंदर अपने आप को सेटल कर चुके हैं। अब इनका ये कहना है कि दोनों देश जो है वो बॉर्डर से अपनी अपनी सेनाओं को हटा लेंगे, लेकिन पहले China से कंफर्म करें, क्योंकि रिसेंटली 2022 की घटना आप लोग को पता होगी। 2022 के अंदर China ने अरुणाचल प्रदेश के अंदर अपने सैनिक जो है वहां पर तैनात किए थे और उसमें झड़प भी हुई थी भारतीय सैनिकों के बीच में, है ना, नाथुला जो पास है वहां पर हुई थी। तो China जो है वो अपने सैनिक हटाता नहीं है, बार बार जो है भारत कई बार उसको कह चुका है। अजीत डोभाल जो कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं, आप लोग को पता होगा कि 1999 के अंदर भारत का एक प्लेन हाईजैक हुआ था आईसी 814, उसके अंदर आतंकवादियों से जो बात की थी कंधार के अंदर, उसके अंदर अजीत डोभाल का भी अहम रोल था उसके अंदर। तो अजीत डोभाल जो है बहुत जबरदस्त ऑफिसर रहे हैं और अभी वो मॉस्को के अंदर हैं, रशिया के अंदर, ताकि वो ब्रिक्स कंट्रीज के जो सिक्योरिटी एडवाइजर्स हैं उनसे बात कर सके।
लेकिन ये 2022 के अंदर जो घटनाएँ घटी थी उसको लेकर आज भी जो है वो भारत और इंडिया के बीच में कई टेंशन जो है वो बनी हुई हैं। साथ में ही गलवान वैली का जो बैटल हुआ था उसके अंदर भी कई टेंशन बनी हुई है। देखिए, मैं आप लोगों को थोड़ा सा इसमें पास्ट में लेके जाता हूं। 1962 के अंदर इंडो China वॉर हुआ था। उससे पहले नेहरू जी ने हिंदी चीनी भाई भाई का नारा दिया था, लेकिन उस चीज को China ने फॉलो नहीं किया, पीठ पीछे वार किया। China वैसे वापस कर सकता है। हम लोग अभी ये चाह रहे हैं कि ठीक है, दोनों देशों की तरफ से पीस जो है वो साइन होना चाहिए, लेकिन China का भरोसा नहीं है, वो कभी भी पीठ के पीछे छुरा घोंप सकता है। इसलिए हमको हमेशा सतर्क और सावधान रहना पड़ेगा। China से हमेशा हमें तैयार रहना पड़ेगा। हम लोग उसके भरोसे नहीं रह सकते हैं कि यार उसने अपने सैनिक हटा लिए तो हम भी सैनिक हटाकर बेफिक्र हो जाए। नहीं, ऐसा हम लोग नहीं कर सकते हैं। हम लोग को बराबर जो है वहां पर नजर रखनी पड़ेगी, क्योंकि China ने हमेशा से ही ऐसा किया है। इंसान का जो कैरेक्टर है वो कभी चेंज नहीं होता है, चरित्र कभी बदलता नहीं है। China ने हमेशा अपने चरित्र को दिखाया है। वो क्या करता है कि 10 किलोमीटर आगे जाता है बॉर्डर के और फिर 8 किलोमीटर पीछे आ जाता है, इसलिए वो 2 किलोमीटर जो है उसको एनकॉर्च कर लेता है। फिर अगली बार जो है 10 किलोमीटर आगे जाएगा, फिर 8 किलोमीटर पीछे आएगा, अब 4 किलोमीटर हो चुका है। तो धीरे धीरे वो आगे बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है। ठीक है, तो China जो है उसको एक बात समझ में ये आ चुकी है कि भारत जो है इसकी स्थिति बड़ी जबरदस्त हो चुकी है इंटरनेशनल लेवल पर। आज देखिए कि पुतिन जो है, व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने कहा कि भारत जो है वो मध्यस्थता कर सकता है। अब ये बात China को पच नहीं रही है, है ना। आ, इसके साथ में ही ब्राजील देखिए, ब्राजील जो है वो थोड़ा सा इसे बाहर रहेगा अभी तक, है ना, वो मध्यस्थता नहीं कर सकता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि इंडिया जो है इसके अंदर मध्यस्थता करेगा, क्योंकि इंडिया एक ऐसा कंट्री है जो कि नॉन अलाइंड है, वो यूक्रेन के साथ में भी है और रशिया के साथ में भी है। इसीलिए ये जो पीस ट्रीटी है वो साइन होगी और इस्तानबुल का जो एग्रीमेंट था वो जल्द ही जो है वो दोनों देशों के बीच में साइन हो जाएगा। क्योंकि इसमें अब नुकसान किसका हो रहा है, रूस का नुकसान हो रहा है, इसके इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के ऊपर काफी नुकसान हो रहा है। तो इंडिया और China के बीच में जो क्लैशेस है उसको भारत ये प्रिटेंड कर रहा है कि देखिए कोई है नहीं, जबरदस्ती ये China जो है वो हमसे क्या करता है, दुश्मनी मोल लेता है। चलिए, आप लोग हमारे 100 डेज के हार्ड चैलेंज को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसमें तीन लेवल्स हैं, अभी हम लोग लेवल वन के ऊपर चल रहे हैं। चैलेंज कूपन कोड आप लोग को यूज करना है, जिसकी मदद से आप लोग को डिस्काउंट प्राइस में ये कोर्स अवेलेबल होगा। 175 डेज का आप लोग हार्ड चैलेंज भी ज्वाइन कर सकते हैं। कॉम्बो कोर्स आप लोग के लिए अवेलेबल है। 4 पीएम पर आपकी वन डे क्लास चल रही है जो कि जीके जीएस के लिए है, और अभी हम लोग पॉलिटी के अंदर पंचायती राज को पढ़ रहे हैं। तो मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।